ये वीडियो में हम लोग बात कर लेते जो गाड़ी में smart entry आता है या smart key आता है जिसमें push start and stop वर्टन आता है गाड़ी को start करने के लिए अगर वो key का battery down हो गया तो आप गाड़ी को access कैसे करेंगे और आप गाड़ी को start कैसे करेंगे तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ गाड़ी का battery का key का चाबी वो drain हो गया है अब वीडियो के end में मैं वो भी बता दूँगा कि इसमें battery कैसे replace करना है जिससे आपको समझवा आ जागा तो फिलाल मैं अंदर नहीं जा पा रहा हूँ तो अब जब मैं को अंदर जाना है तो जो key है आप उसमें देखेंगे अग तो जब आप unlock कर लेंगे door open हो जाएगा आप अंदर जा सकते और अंदर जाने के बात जब आप प्रेस कर रहे है तो गाड़ी on नहीं होईगी तो इसका battery डाउन है बट एक message आ जाएगा MID पे जो message बोल रहा है depress brake and then मैं वापिस से message दिखा देता हूँ depress brake and then touch key to the engine switch तो आपको यह message follow करना है brake को press करके key को start and stop button के नजदिक ले जाके press कर देना है अब आप देख सकते है जैसे ही मैं key से button को press कर दिया immediately गाड़ी जो है वो on हो गई और आप गाड़ी को use कर सकते है ठीक है अब मैंने कैसा बताया था इसका जो cell है वो कैसे replace करना है आप देख सकते है तो यहाँ पर insert करके twist करना है की को तो जैसा मैंने की को twist किया की open हो गया अब यह जो green वाला portion है इसको निकाल लेना है भार एक सब्सक्राइब यह जब बाहर आ जाएगा आप देख सकते है cell मेरे पास यहाँ पर रखा हुआ है cell आप यहाँ पर बहुत easily fix कर सकते है ठीक है तो यह आपको workshop में भी करके मिल जाता है मैंने बस आपको demo देने के लिए दिखा है just in case आपको अपने आप से रिप्रेस पर आप कर सकते है एक चीज़ का आपको खास ज्यान रखना है अगर आपको यह घड़ी की बैटरी लो हो गई तो आपको खी घाड़ी के अंदर छोड़ दीए तो घाड़ी अगर आप बाहर से लॉक करते है तो हो सकता है कि घाड़ी ल तक के मैं उसे clear कर दुमा, thank you so much.